हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप अपने परिवार के साथ खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको मासिक शिवरात्रि के बारे में बताऊंगी। जी हाँ, साल की पहली मासिक शिवरात्रि व्रत कब है, मासिक शिवरात्रि का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और महत्व। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं और पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और जिन्होंने ये चैनल सब्सक्राइब कर दिया है, यानी कि अपना प्यार इस चैनल को दिया है, उनका दिल से आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, इसी तरह इस चैनल के साथ जुड़े रहिएगा और अपना प्यार देते रहिएगा और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए, क्योंकि दोस्तों आधी अधूरी जानकारी से पूरा लाभ नहीं मिलता है, इसलिए हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, शिवरात्रि शिव और शक्ति के अभिसरण का विशेष पर्व है। हर माह की, हर महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मासिक शिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। एक तो होती है महाशिवरात्रि जो साल में एक बार मनाई जाती है, और एक होती है मासिक शिवरात्रि जो हर महीने की चतुर्दशी तिथि को मनाई जाती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन मध्य रात्रि में भगवान शिव लिंग के रूप में प्रकट हुए थे। पहली बार शिवलिंग की पूजा भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी द्वारा की गई थी। इसीलिए महाशिवरात्रि को भगवान शिव के जन्मदिन के रूप में जाना जाता है और सभी भक्त श्रद्धालु शिवरात्रि के दिन शिवलिंग की पूजा करते हैं। इस दिन व्रत रखने से जीवन में सुख और शांति आती है। इस बार जो साल की पहली मासिक शिवरात्रि है वो 11 जनवरी को मनाई जाएगी। आइए अब जानते हैं मासिक शिवरात्रि का शुभ मुहूर्त क्या है। पौष कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि प्रारंभ होगी 11 जनवरी दो बज के बत्तीस मिनट पर और 12 जनवरी को बारह बज के बाईस मिनट पर समाप्त होगी। आइए अब बात करते हैं मासिक शिवरात्रि के महत्व के बारे में। दोस्तों, इस दिन व्रत रखने से नकारात्मक ऊर्जा खत्म होती है। इस व्रत में व्यक्ति को अपने अवगुणों का त्याग करना होता है। इस व्रत को करके देवी देवताओं ने भी मनचाहा वरदान पाया था। भगवान शिव के पूजन के लिए जो उचित समय है वो प्रदोष काल माना जाता है, यानी कि जो शाम और रात के मिलन का समय होता है ना, उसे प्रदोष काल कहा जाता है। तो उस समय में पूजा करने से भगवान भोलेनाथ के साथ साथ माता पार्वती की कृपा प्राप्त होती है। शिव पुराण के अनुसार इस दिन व्रत करके भगवान शिव की पूजा अर्चना करने से सभी मनोरथ पूर्ण होते हैं और जीवन की मुश्किलें दूर होती हैं। आइए अब जानते हैं मासिक शिवरात्रि की पूजा विधि। दोस्तों, इस दिन सूर्योदय से पहले उठें, स्नान करें, शुद्ध वस्त्र धारण करें और भगवान शिव का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प करें। उसके बाद आप शिवलिंग पर जल, घी, दूध, शक्कर, दही ये सभी चीज़ें अर्पित करें। भगवान भोलेनाथ को बेलपत्र, धतूरा जरूर चढ़ाएं। इसके बाद आप ओम नमः शिवाय मंत्र का लगातार जाप कीजिएगा और भगवान शिव के साथ माता पार्वती की भी पूजा अवश्य करें। और आप शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं, शिव सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। उसके बाद आप भगवान शिव के साथ माता पार्वती की आरती करें और भगवान को लगाए जाने वाले भोग में कुछ मीठा ज़रूर शामिल करें, यानी कि आप खीर का भोग लगा सकते हैं और किसी मिठाई का भोग लगा सकते हैं। तो यानी कि आरती के बाद भगवान को मीठा ज़रूर खिलाएं, भगवान को मीठी चीज़ का भोग लगाएं। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे बढ़ाकर अपनी फैमिली में, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि औरों को भी इससे लाभ प्राप्त हो। और अगर आपका कोई प्रश्न है या कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखिएगा। जय श्री हरि, हर हर महादेव।